दोस्तों, अगर आप चाहते हैं अपने क्रेडिट कार्ड से paytm वॉलेट में पैसा ऐड करना, वो भी बिना किसी चार्ज के, तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसी ट्रिक के बारे में बताने वाला हूँ जिसे फॉलो करके आप अपने क्रेडिट कार्ड से paytm वॉलेट में पैसा ऐड कर पाएंगे और अपने बैंक अकाउंट में भी पैसा ट्रांसफ़र कर पाएंगे, वो भी बिना किसी चार्ज के। लेकिन दोस्तों, इसके लिए आपको वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना होगा, तभी आप समझ पाएंगे। अगर आपने वीडियो को जरा भी स्किप कर दिया तो आप समझ नहीं पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नितिन कुमार, स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल tech tips 44 में। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमेशा एक तरह रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन करना ना भूलें। दोस्तों, इसके लिए जरूरत पड़ने वाली है जोमेटो एप्लीकेशन की। अगर आपने जोमेटो एप्लीकेशन को पहले से इंस्टॉल कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपने इंस्टॉल नहीं किया है तो सबसे पहले आप जाइए प्ले स्टोर पर, वहां से आपको जोमेटो एप्लीकेशन को सर्च करना है और इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। दोस्तों देख सकते हैं मैं आ चुका हूँ प्ले स्टोर पर और मैंने सर्च किया जोमेटो एप्लीकेशन, तो ये आ चुका है और मैंने इसे पहले से इंस्टॉल किया हुआ है। इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन कर लेना है। दोस्तों जैसे ही आप जोमेटो एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल देना है और उसके बाद आपको सेंड ओ टी पी क्लिक कर देना है। अगर आप चाहें तो अपना फेसबुक अकाउंट या फिर अपने गूगल अकाउंट के थ्रू भी इसमें आप लॉगिन हो सकते हैं। तो दोस्तों मैं देख सकते हैं मैंने डाल दिया अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर। उसके बाद मैं कर देता हूँ send O T P click. Send O T P डालने के बाद आपको ओ टी पी डाल देना है और आपका अकाउंट इसमें क्रिएट हो जाएगा कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों देख सकते हैं मेरा अकाउंट रेडी हो चुका है और मेरा एड्रेस ऑटोमेटिकली इसने ले लिया है। इसके बाद देखेंगे सबसे नीचे देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है प्रोफाइल, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है। तो सिंपली आपको प्रोफाइल वाले आइकन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा और यहाँ पर देखेंगे सबसे साइड में लिखा रहेगा पेमेंट्स, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर जहाँ पर मैंने इसे हाईलाइट किया हुआ है। तो सिंपली आपको पेमेंट्स पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपकी मोबाइल स्क्रीन पर ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर लिखा रहेगा paytm यूपीआई और paytm, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है। यहाँ पर आपको सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, paytm वाले ऑप्शन पर। इसके बाद दोस्तों आपको अपना paytm वॉलेट में आपने जो मोबाइल नंबर लिंक किया हुआ है वो यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है मोबाइल नंबर, तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है जो आपने paytm वॉलेट में ऐड किया हुआ है। इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे सबसे नीचे लिखा हुआ है कंटिन्यू, यहाँ पर आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ओटीपी आ जाएगा जो वेरिफिकेशन के लिए होगा। उस ओटीपी को आप यहाँ पर एंटर कर देना है। उसके बाद सिंपली आपको प्रोसेस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसेस पे क्लिक करेंगे तो आपका paytm वॉलेट लिंक हो जाएगा इस जोमेटो अकाउंट से। तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं मेरा paytm वॉलेट लिंक हो चुका है और मेरे paytm वॉलेट में पाँच रुपये का अमाउंट यहाँ पर शो हो रहा है। इसके लिए मैं चलता हूँ अपने paytm अकाउंट में और यहाँ पर आपको लॉगिन करके दिखा देता हूँ कि मेरे paytm वॉलेट में पाँच रुपये है या इससे ज़्यादा है।
तो दोस्तों देख सकते हैं मैं paytm अकाउंट में आ चुका हूँ और मैंने पासबुक पर क्लिक किया तो अब आप देख सकते हैं मेरे पाँच रुपये का अमाउंट है, यानी कि वो अमाउंट वहाँ पर सही से हो रहा है। और इसमें देखिए अगर मैं दोस्तों अमाउंट कुछ ऐड करना चाहता हूँ अपने क्रेडिट कार्ड से तो मुझे दो परसेंट का इंटरेस्ट यहाँ पर देना होगा, लेकिन हम करना चाहेंगे इसमें फ्री में, यानी कि एक परसेंट में इसमें चार्ज नहीं देना है। अपने क्रेडिट कार्ड से कैसा पैसा ऐड करना है अपने paytm वॉलेट में। तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने सौ रुपये ऐड करने की कोशिश की तो मुझे दो रुपये का एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है, यानी कि दो परसेंट इंटरेस्ट यहाँ पर लगाया जा रहा है। दोस्तों पैसा ऐड करने के लिए आपको वापस आना है अपने जोमेटो अकाउंट में और वापस आपको अपने प्रोफाइल वाले आइकॉन पर आपको क्लिक कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है प्रोफाइल, यहाँ पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको वापस दोबारा पेमेंट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप पेमेंट पर क्लिक करेंगे तो वही पेज ओपन हो जाएगा जो आपकी मोबाइल स्क्रीन पर पहले से हो रहा है। देखिए ये वाला, यहाँ पर आपको पैसा ऐड करना है तो देखेंगे यहाँ पर थ्री डॉट आपको दिखाई देंगे। ये देखिए आप ध्यान से देखिए। इसके बाद देखिए ऊपर लिखा हुआ है रिचार्ज वॉलेट, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है। सिंपली आपको रिचार्ज वॉलेट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप रिचार्ज वॉलेट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक नया पेज ओपन हो जाएगा आपकी मोबाइल स्क्रीन पर, ये वाला कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपना अमाउंट डाल देना है कि कितना बैलेंस आप ऐड करना चाहेंगे अपने paytm वॉलेट में। तो मैं सिर्फ आपको एग्जांपल के लिए सौ रुपये ऐड करके आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों अब आप देख सकते हैं मैंने हंड्रेड रुपीज़ का अमाउंट यहाँ पर एंटर कर दिया है। इसके बाद सिंपली आपको प्रोसेस टू ऐड मनी पे क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसेस टू ऐड मनी पे क्लिक करेंगे तो आपकी मोबाइल स्क्रीन पर ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन होंगे, पहला है डेबिट कार्ड का और दूसरा है credit card का। तो सिंपली आपको credit card पर क्लिक कर देना और अपने credit card की सभी डिटेल्स यहाँ पर फिल कर देनी है, जैसे एक्सपायरी डेट, सीवीवी कोड और अपना कार्ड नंबर। इसके बाद सिंपली आपको पे पर क्लिक कर देना है। जैसे आप पे पर क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल पर एक ओटीपी आ जाएगा जो आपने क्रेडिट कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक कर रखा होगा। उस ओटीपी को यहाँ पर आपको एंटर कर देना है और उसके बाद सिंपली आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपका जो पैसा होगा वो ऐड हो जाएगा, वो भी बिना किसी चार्ज के। तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने सबमिट पर क्लिक किया और मेरा जो paytm वॉलेट paytm वॉलेट में जो अमाउंट दिखा रहा है वो एक सौ पाँच रुपये दिखा रहा है, यानी कि पहले पाँच रुपये थे, अब सौ रुपये मैंने ऐड कर लिया, यानी टोटल को मिला के एक सौ पाँच रुपये मेरे हो चुके हैं। और मेरे पास एच डी एफ सी से भी एक मैसेज आ चुका है मेरा सौ रुपये अमाउंट स्पेंड होने का। दोस्तों इसके बाद चलते हैं paytm वॉलेट में। मैं आपको वहां पर भी दिखा देता हूं कि जस्ट अभी अभी मैंने जो अमाउंट ऐड किया था उसमें कोई एक्स्ट्रा चार्जेस तो नहीं लगा है। तो दोस्तों देख सकते हैं दस बज के सात मिनट पर मैंने एक अमाउंट ऐड किया सौ रुपये का, उसमें कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। और दोस्तों अगर आपको ये पैसा ट्रांसफ़र करना है अपने बैंक अकाउंट में तो सिंपली आपको यहाँ पर वॉलेट टू बैंक में आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप वॉलेट टू बैंक पर क्लिक करेंगे तो आपकी मोबाइल स्क्रीन पर ये वाला पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको अपना अमाउंट डाल देना है जितना अमाउंट आप बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। तो मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ, तो मैंने यहाँ पर हंड्रेड रुपये का अमाउंट डाल दिया है। इसके बाद सिंपली आपको प्रोसेस पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों देख सकते हैं चार्ज यहाँ पर जीरो परसेंट दिखा रहा है। इसके बाद सिंपली आपको प्रोसेस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसेस पे क्लिक करेंगे तो आपका जो पैसा होगा वो सक्सेसफुली आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा, वो भी बिना किसी चार्ज के। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने क्रेडिट कार्ड से paytm वॉलेट में पैसा ऐड कर पाएंगे, वो भी बिना किसी चार्ज के, और अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर पाएंगे, वो भी बिना किसी चार्ज के। दोस्तों हमें उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों आज की वीडियो बस इतना ही, धन्यवाद।